फ्रेंड्स, ये हमारे पास आधा हॉर्स पावर की टुल्लू पंप की मोटर, इसमें प्रॉब्लम ये हो रही है कि ये पानी नहीं उठा रही है। तो इसको हम खोल करके चेक करेंगे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। लेकिन उससे पहले मैं आपको इसको पानी उठा करके दिखाता हूँ कि कितना पानी अभी उठा रही है और बाद में सही करने के बाद कितना पानी ये उठाएगी। तो ये हमने यहाँ पर बाल्टी में पाइप लगा दिया है। पहले हम इसके अंदर पानी डालेंगे क्योंकि बिना पानी के ये पानी नहीं उठाएगी। तो ये फुल हो गया, तो इसका ऊपर का एयर स्क्रू लगा देंगे और इसको टाइट कर देते हैं। अब हम मोटर को चालू करते हैं। पानी वहाँ पर है इस समय, यहाँ पर पानी है अभी यहाँ तक आ गया है, लेकिन उससे आगे अभी नहीं आ पाया और थोड़ा बढ़ गया और ये यहाँ आ गया। ठीक है, तो अभी आप देखें प्रेशर कहाँ पर है, यहाँ पर है। ठीक है, और ठीक है, तो अब हम इसको खोलेंगे। आप यहाँ पर ध्यान रखें हमने मोटर कहाँ रखी है, अगली बार भी हम यहीं पर रखेंगे और फिर उसके बाद प्रेशर इसका देखेंगे कि कितना प्रेशर है। तो फटाफट से हम इसको खोलेंगे। तो जैसा कि आपने देखा कि इसमें प्रेशर तो है लेकिन इतना प्रेशर नहीं है जितना होना चाहिए। तो अब हम इसका पंप खोल कर चेक करेंगे कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पर ये इसके 3 बोल्ट लगे हैं पंप के 8 नंबर के। तो इन तीनों बोल्टों को हम खोल लेंगे। ये हमने 3 बोल्ट खोल दिए हैं। आजकल की जो मोटर आ रही है उसमें पंप एक साइड को रख देते हैं, लेकिन इसका पंप इसमें ही रहेगा। तो सिर्फ हमें यहाँ पर ये इसकी जो प्लेट है ये हमें खोलनी होगी। तो इसको हम थोड़ी सावधानी से खोलेंगे क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि ये प्लेट चिपक जाती है और जब हम इसको बाहर को निकालने की कोशिश करते हैं तो ये टूट भी सकती है। तो इसको हम थोड़ा आराम से निकालेंगे, चारों साइड से हल्का हल्का सा ठोकेंगे। तो ये प्लेट चल गई हमारी और ये निकल गई। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि जब ये ज़्यादा पुरानी हो जाती है तो यहाँ से ये टूट जाती है, सिर्फ ये इतना हिस्सा अंदर फंसा हुआ रह जाता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है बाद में। तो इसका इम्पेलर देखते हैं। तो ये इम्पेलर आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा बुरे तरह से ख़त्म हो गया है, इसलिए इसका प्रेशर कम है। लेकिन इतना इम्पेलर कटने के बाद भी ये प्रेशर दे रही है, लेकिन ये लंबी लाइन से पानी नहीं उठा सकती, तो इसलिए ये हमारे पास आई है। तो इसका इम्पेलर कटा हुआ है, तो इसको हम बाहर को निकालेंगे। ये मोटर पुराने मॉडल की है, तो इसलिए हमने इसका पंप खोला तो सिर्फ ये प्लेट ही बाहर को आई और इसका जो पूरा पंप है वो इसके अंदर ही रहेगा। लेकिन आजकल जो आती है नई मॉडल की मोटर है, जब हम पंप खोलते हैं तो पूरा पंप बाहर को आ जाता है और ये इम्पेलर का हिस्सा पूरा बाहर को खुला हुआ दिखने लगता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, ये पुराने मॉडल की। तो इसका हम इम्पेलर किस तरह से बाहर को निकालेंगे।
पहले हम इसका ये पर खोल लेते हैं। इस तरह के किसी रील वगैरह पर या किसी भी गोल चीज़ पर हम इसको रख लेंगे ताकि हमें काम करने में आसानी हो। तो जो नए मॉडल का पंप होता है उसमें इम्पेलर निकालने में हमें काफ़ी आसानी होती है, लेकिन इसमें हम साइड से छेनी वगैरह या कोई पेचकस वगैरह नहीं लगा सकते। इसमें हमें इस तरह से इम्पेलर निकालना होगा या फिर हमें पूरी मोटर खोलनी पड़ती है। तो ये हमारे पास एक इम्पेलर निकालने का पुलर, इससे हम इसको निकालेंगे। और ये है 8 नंबर के 2 बोल्ट जो कि हमने अलग से मैनेज किए हैं, क्योंकि इसके जो बोल्ट हैं वो छोटे हैं। जो नया मॉडल का पंप होता है उसके बोल्ट काफ़ी लंबे होते हैं, तो वही हम पुलर में लगा लेते हैं, लेकिन इसके बोल्ट छोटे हैं तो ये हमने अलग से मैनेज किए हैं। तो इसको हम किस तरह से निकालेंगे, यहाँ पर पहले हम बोल्टों को लगा करके देख लेंगे कि यहाँ पर इसकी जो चूड़ी है इसमें ये बोल्ट सही से आ रहे हैं, ज़्यादा लूज़ तो हिल तो नहीं रहे। और इसको हम इस तरह से पुलर को रखेंगे यहाँ पर, और ये जो बोल्ट है वो हम यहाँ पर लगाएंगे। थोड़ा सा घुमा के दिखा देता हूँ मैं, इस तरह से इसको हम इसमें लगाएंगे और दूसरा बोल्ट हम यहाँ पर लगाएंगे। तो ये बोल्ट हमारे टाइट हो गए अच्छे तरह से। अब हम इसको टाइट करेंगे इस वाले बोल्ट को। इसको हम चाबी वगैरह से किसी भी चीज़ से टाइट कर सकते हैं। यहाँ पर हम जो है ये टामी हमारे पास, इससे टाइट कर रहे हैं। तो इसको हम हल्के हल्के घुमाते जाएंगे, देखते हैं कि ये चल पाता नहीं चल पाता, लेकिन चलना चाहिए क्योंकि हमने इसको हल्का सा हिला लिया पहले, तो ये आवाज़ तो कर रहा है, यानी कि चल रहा है। और ये वास्तव में चल भी गया है, लेकिन यहाँ पर रोकना पड़ा, काफ़ी टाइट निकल रहा है क्योंकि आवाज़ आ रही होगी आपको शायद। तो ये हमारा इम्पेलर निकलने वाला है और ये फाइनली निकल गया है, ठीक है। और इसको हम बाहर को बाद में खोल देंगे।
और इन बोल्टों को हम खोल देंगे।
तो ये आप देख सकते हैं इस इम्पेलर का क्या हाल हुआ है, लेकिन फिर भी ये पानी उठा रहा है, ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन लंबी लाइन से ये पानी नहीं खींच पा रहा है और इसका प्रेशर भी पूरा नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी जगह पर नया इम्पेलर रिप्लेस करेंगे। ये हमारे पास नया इम्पेलर, तो आप पुराना इम्पेलर दिखाकर नया इम्पेलर ख़रीद सकते हैं। ये अच्छा इम्पेलर मार्केट में लगभग 100 रुपीज़ के आसपास आता है। तो अब हम इसको किस तरह से लगाएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर एक चाबी लगी है, अगर ये चाबी हट जाए तो यहाँ पर लगाएंगे और सील भी चेक कर लेंगे कि कहीं सील तो लीकेज नहीं है। तो ये हमारी इसकी सील लीकेज नहीं है, तो इसलिए हम इसमें सील चेंज नहीं कर रहे हैं। तो अब हम इम्पेलर किस तरह से लगाएंगे, इस तरह से लगाएंगे। ये वाला जो सिरा है ये ऊपर रहेगा और हम इस तरह से यहाँ पर लगाएंगे। लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर ये हटाना होगा क्योंकि ये इसकी साफ्ट को हम ज़मीन पर रखेंगे ताकि जब हम ठोकें तो ये आराम से इम्पेलर बैठे। तो यहाँ पर जो चाबी लगी है वो चाबी इस खांचे में आएगी, तो इसको हम इसके सेंटर में रखेंगे और ऊपर से आराम से ठोकेंगे।
तो ये इम्पेलर बैठ गया, लेकिन अभी पूरा नहीं बैठा है। तो ऊपर से हम कोई गोल सी चीज़ रखेंगे यहाँ पर, इस तरह से अच्छे तरह से ठोक देंगे और उसको पूरा बिठा देंगे। यानी ये अब इम्पेलर जो है वो जाम हो गया होगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, ये इम्पेलर इस समय जाम है। तो इसको फ्री किस तरह से करेंगे, यहाँ पर मारेंगे चोट और ये हो जाएगा फ्री। तो ये फ्री हो चुका है। और अब हम इसको दोबारा से वहीं पर रख लेंगे जहाँ पर हमने पहले रखा था। तो ये इम्पेलर हमारा फिक्स हो चुका है। और अब हम इसकी पंप की प्लेट लगाएंगे। तो प्लेट लगाने से पहले इसकी जो रबड़ है यहाँ पर, ये आप इसको चेक कर लेंगे कि ये ठीक है या नहीं है। अगर ये रबड़ ठीक नहीं है तो यहाँ पर रबड़ चेंज कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर ग्रीसिंग वगैरह लगाएंगे या फिर ऑयल वगैरह लगा देंगे। तो यहाँ पर हम इसके चारों तरफ ऑयल लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो ग्रीस भी लगा सकते हैं, ठीक है। जो भी यहाँ पर लिक्विड होगी वो लगा देंगे। और इसको हम किस तरह से लगाएंगे, ये वाला जो इसका सिरा है ये वाला, ठीक है, इसको हम पंप की साइड रखेंगे इस तरह से। ये सिरा पंप की साइड आएगा, इस तरह से रखेंगे और इसका बोल्ट का सेंटर मिला करके इसके अंदर हम बोल्ट लगा देंगे। और उसके बाद तीनों बोल्टों को बारी बारी से अच्छे तरह से टाइट कर देंगे। एक बार दोबारा से ठोक के चेक कर लेंगे और दोबारा से बोल्टों को टाइट कर देंगे। जितना ज़रूरत है इतना ही टाइट करेंगे, झटका इसमें नहीं मारेंगे। झटका मारेंगे तो बोल्ट टूट जाएगा और बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये हमारे सारे बोल्ट टाइट हो चुके हैं और इसको हम सीधा कर लेते हैं। तो ये घूम रहा, अब हम इसका पंखा लगा देते हैं ये। तो ये हमने पंखा भी लगा दिया। अब हम इसको चला करके चेक करते हैं एक बार ऐसे ही। तो ये मोटर चल रही है। अब हम इसको पानी उठा करके चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमने दोबारा से मोटर का पाइप वगैरह लगा दिया है। तो इसके अंदर हम दोबारा से एक बार और पानी डालेंगे, क्योंकि हमने अभी emperler change किया है तो इसके अंदर पानी नहीं है। तो फटाफट से हम इसके अंदर पानी डाल लेते हैं, क्योंकि अगर हम ड्राई पंप चलाएंगे बिना पानी के तो सील कट जाती है। बिना पानी के ज़्यादा देर हम मोटर नहीं चला सकते। ओके, और ये इसका एयर स्क्रू लगा देंगे और इसको हम अच्छे तरह से टाइट कर देंगे। तो ये हमारा सब कुछ रेडी है। अब हम मोटर को ऑन करते हैं और देखते हैं पानी वो आ गया। ये है पानी, ये आया, ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया। अब देखा आप पानी कहाँ पर है। तो इसको हम गाड़ी को ही धो देते हैं, ठीक है। पानी ख़त्म हो गया बाल्टी का। और तो आप देख सकते हैं पहले धार यहाँ पर गिर रही थी और अब वहाँ पर गिर रही है, ठीक है। तो इतना प्रेशर में इसके अंदर आ चुका है। तो इस तरह से आप अपनी घर की मोटर को खुद ही रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलती रहे।